प्रस्पा की रैली में मची भगदल कम्मल वित्रण के दौरान बेकाबू ही भील्ड मैलाओं सईथ काई लोग भगदल में दबने से घायल प्रस्पा यूचन सभा के राष्टी अध्यक्ष में जानी बुलाई थी जनसंकल प्रैली कम्मल वित्रण के नाम पर जुटी थी हज देवरिया में किसान ड्याली को संबोधित करने पहुंचे डिप्री सियम केशव प्रसाद मौरे ने विपक्ष पर निशाना साधुते हुए बोला कि अखलेश जी और्टोमेटिक मशीन बनाते जा रही हैं कहा पिछली सरकार में सिर्फ पांच शेहरों को ही मिलती थी बिज कहा 2022 में दोबारा कमल खिलने से नहीं रोप पाएगा विपक्ष सपापार हमला बोलते हुए केशव प्रसाद मौरे ने कहा समाजवादी पार्टी 2022 में छोड़े प्रयास 2027 में करे प्रयास जिप्री स्रियम ने जर्टा से अपील करते हुए कहा कि 2022 में 2017 से बड़ी जीत दिला दीजे फिर अकली शादव विदेश यात्रा पर चले जाएंगे जैसे कॉंग्रस के पूर्वाध्यक्ष राहुल गाल ही चले गए केशम और ने कहा कि समादवादी पार्टी चुनाव हरे गया और इवियम पर हर का ठीकरा पोड़े गया खिले शादव ने चार सो सीटे जीतने पर निशाना साथ ते विकाग 2017 में सफा को 47 विदायक मिले 2022 में उतने भी मिल जाएं तो बहुत बड़ी प्लब दिले मंगलवार को मुरादाबाद में शोसित वंचित समाद जिस सम्मेलन को करेंगे संबोधित कुंदर की विधान सफा क्षित्र में होगी जने सभा मुस्लिम मतदाताओं का गढ़ है कुंदर की 3,60,000 मतदाता में 2,10,000 हैं मुस्लिम मोटर की संख्या मंगलवार को अलिगर दोरे पर सीम योगी कासिमपूर पाउर हाउस में 660 मेगवार्ट विद्द प्लान के साथ 113 परियो जनाओं के अलिगर को देंगे सौगाथ शात्रों को टैबलेट भी बाटेंगे सीम योगी फिरोजबाद में किसाद महा पंचायत में शामिल हुए केंद्रे कानून राज्यमंत्री स्पी सिंग बगेल का बयान लखिम पूरकान को लेकर आशीश मिश्रा के खिलाब चार्शीट दाखिल लखोने पर कहा कि कानून का राज है अगर उनकी पिताजी अपने प्रभाव क इस्तमाल करते तो ऐपायार भी नहीं होती और चार्शीट भी नहीं रखती कहा योगी जी की सरकार में कानून का राज कायब है गुंडा में नसूचित मोर्चा समेलर में शामिल हुए बीजेपी राजसवा सांसा दौरपूर। डीजेपी ब्रिचलाल ने सरकार की उपलब्धिया गिनाई सभा वस्वा पर निशाना साधा का आतंगवादियों को छोड़ने का काम अखिलिश ज्यादों ने किया अवारा पश्वों के पसंद लुक्सान के मुआबजी समेत गन्ना किसानों का भुकतार ना होने से नाराज विधायक ने नौ सूत्रिय मांगों को लेकर शुरू गया निश्चित कालीन धर्था बस्ती में भाजपा की जन्विश्वा स्यातरा का हुआ समापन पाठी अध्यक्ष जेपी नड़ा ने जन्नसभाकार विपक्ष पर जमकर साधा निशाना कहा खिलेश की शातनकाल में हुए 700 गंगे पंधर आतंकियों को बचाने के लेके सहटाने का भी आद लखनव में आंगनबारी वरकर्स और साहिकाओं के सम्मेलर में शामिल हुए स्यम्योगी 744 आंगरवानी के गेंद्रो का किया लोकार पना और चिलाने अरस पूरी रामनाई की बॉस्तख का लगनोव विमोचन पुस्तक कर्म योद्धा राम नाई का विमोचन लखनों के लोगफवन में भरन पोशन भत्तावित्रन कारइकरम में शामन हुए सीम योगी लाभार्तियों को बाटे चेक कहा कोरोना काल में 54 लाख परिवारों को भरन पोशन भत्तादिया गया अमेठी में मुक्रमंत्री योगी आदेतनाद ने राहूल गांधी को बताए एक्सिजिन्टल जुन्दू बोले दुरुभाग जिसे लिया भारत में चन्म विदेश में भारत के खिलाब तो केरल में अमेठी की जनता की खिलाब बोल जो लगातार मजबूत हो रहा है सपा का कुन्बा आज भी कई दूसरे दलों के नेताओं ने जोइन की सपा लगनव में खलीश यादर ने खुद जोइन कराई पार्टी जोइनिंग कारिकरों के चलते समाधवाजी पार्टी कारेल जाने वाले रास्ते विक्रमादे तुमार्ग पर लगा है भीशर जान गंटों खडी रही गाडियां चालकों को करना पड़ा परशानी का सामना चुनाव आयोग ने पार्ट चुनावी राज्यों को लिखी चिठी चिठी में तेजी से वैक्सिनेशन कराने को कहा गया योग के लोगों को दोनों डोस का टार्गेट पूरा करने और तेजी से वैक्सिनेशन कर एसी को रिपोर्ट सोपने को गहा पाजबा सांसा धरनाच संग अदब ने जेपी नडडा को लिखा चट सीम योगी को मत्रा से चुनाव लड़ाने की अपील की जन्धाबनाओं को ख्यान में रखते हुए सीम योगी को मत्रा से चुनाव लड़ने की अपील प्रियंका गांधी के परिवार के एक सदसे को हुआ कोरोना प्रियंका ने ट्वीट कर दी जानकारी खुदको की आइसोलेट प्रियंका का एक स्टाफ थी वासंक्रमेट गुंडा में 15-18 वर्ष के बच्चों की वैक्सनेशन के लिए कोविट कंट्रोल रूम 24 गंटे रहे आप सक्री रोजणा 10,000 बच्चों के वैक्सनेशन का लक्षित गुंडा में 2,83,450 बच्चों की वैक्सिनेशन का टार्गेट लगातार वैक्सिनेशन जारी है कुरोना से बचाने के लिए बच्चों के वैक्सिनेशन का हुआ आगाज 17-18 साल तक की उमर के बच्चों की लगाई जा रही है कुरोना वैक्सिन की पहली दूश लखनों में भी हुई बच्चों के वैक्सिनेशन अभियान की शुरुआज सिविल अस्पतार पहुँचकर सीम योगी ने की वैक्सिनेशन की समिक्षा मीडिया से बातचीत में बोले ओमिक्रोन को लेकर घबराने की ज़रूरत नही है करोना के नए वैरियेंट पर सीम योगी ने कहा ओमिक्रोन तीसरी लेहर का बन सकता है कारण मुक्यमंतरी ने बताया प्रदेश में कितने कोविट और कितने ओमिक्रोन के केस है ओमिक्रोन की सिर्फ आठ मामले मुक्यमंतरी ने बताया कि प्रदेश में कितने कोविट और कितने ओमिक्रोन की केस आठ मामले हैं कोरोना के प्रदेश में दोजार तुक्सो एक्सेट एक्ट्यू केस है साथी उन्होंने कहा कि सावधान और सतर्क रहना बचाए हलद्वानी के स्कूरों में चात्रों को लग रही है को वैक्सीन हलद्वानी के जीजी आई सी इंट्र कॉलेज में ओड़ रही कोविट नियमों की थच्चिया ते लिए जन्पत में बच्चों का वैक्सीन चुरू वैक्सीन सेंटर पर 15-18 साल के उम्र के बच्चों को लगाई जा रही है वैक्सीन दीका करण को लेकर बच्चों में उपसाफ ऐले ही दिन वैक्सीन के लिए उमड़ी बच्चों के भीर तिहरी में 42,441 बच्चों को ट वैक्सीनेशन चुरू दहरादून में सीमपुषकर सिंधामी ने फीता काड कर दिया वैक्सीनेशन सेंटर काउथ खाट देरादून में बन्नु स्कूल में बनाए गया ठीका करन केंद 15-18 साल के किशोरों को लगाए गया ठीका सीम पुशकर सिंग धामी रहे मौजूद प्रोदेश में 10 लाग किशोरों को लगनी है वैक्सिन प्रया ग्राच में भी 15-18 साल तक के बच्चों के लिए कोविड वैक्सिनीशन का काम चारी यहां खुल 31 केंदर बनाए गया इनमें 11 सेंटर शहरी इलाके में है जबकि 20 ग्रामीर इलाके में है आगरा में 31 केंदरों पर बच्चों को लगाई जा रहे ही वैक्सिन जिलास खुदाल पहुंचे की शोर काफी उटसाइद दिखाई दी गासिबाद में वैक्सिनेशन के सौ से ज्यादा बनाए गया केंदर यहां 15-18 साल के बच्चों की संक्या है तोलाख 34,488 वासंदरा इलाके में सुभा से वैक्सिनेशन सेंटर पर बच्चों के लाइन लगी दिखाई रोजबाद मेडिकल कॉलेज में भी वैक्सिनेशन जारी वैक्सिनेशन से खिले शोरों को चेहरे ठीका लेने पर जोरों ने जिदाई खुशी देश में 24 घंटे में कोरोना के 33,750 नहीं मामले 123 लोगों की मौत 10,846 कोरोना मारी स्थीख देश में कोरोना के एक्टिव केस पड़कर हुए 1,45,582 देश में कोरोना के 3,42,95,407 लोग ठीक हो चुके हैं महामारी के चलते 4,883 लोगों ने जान गवाई है देश में कोरोना के नए वेरियंट अमेरिक्वान के मरीजों के संक्या बढ़कर 1700 हुई इन में से 649 लोग ठीक हो चुके हैं यूपी में तेजी से बढ़ रहे कोरोना के केस 24 घंटे में सामनी आए 552 मरीज अब कोरोना के एक्टिव केस हुई है 1725 लगनाओ के मिदानता अस्वताल में 11 करबचारियों को हुआ कोरोना के जीम्यू के तीन रिजिदेंट डॉक्टर भी मिले कोरोना पॉस्टिव सभी संक्रिवतों को हूं आइसोलेशन में रखा गया परनसी में वियाईपी दर्शन अगले आदेश्टा के सगेत भक्तों की भारी भीर को देखते हुई लिया गया पैसला आमनागरिकों से दोपहर दो बचे के बाद दर्शन करने की अपील की गई शधालों से मंदर के दर्वाजे तक वाहन ना लाने की भी अपील इलावाद आधह कोर्ट में फिजकल एरिंग होई बंद कोरोना के चलते हैं अब है कोर्ट में वर्चो असलवाई होगी हई cook की लखनाव बेंच पे रिच्वल सुनवाई होगी हाई-Crit की प्रशास्तिक कमेटी निया फैस राध्थानी डिली में बेकाब हुई कोरोना की रफ्तार सोमवार को 4000 से ज्यादा मामलों की हुई पुष्टी संक्रमंदर 6.46 पीज़ी हुई पिछले 24 खंटे में 4999 केस आने से मचाड कम 10,986 मरीजों का चल रहा है लाच अब ताजमाहल के टिकट सिर्फ ऑनलाइन ही मिलेंगे ताजमाहल के टिकट विंडो को किया गया बंद कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए फैस कोलकाता में भी बिगड़े कोरोना से हालाग बंगाल सरकार की नई गाइडलाइन पश्यम बंगाल में स्कूल कॉलेज बंद ऑफिस में 50 पीज़ी कर्णचारी ही वो पस्तेत रहेंगे ट्रेन और मेट्रो ट्रेन 50 पीज़ी क्शंक्ता के साथ ही चलेगी पश्यम बंगाल में कोरोना मामलो का आकळा एक दिन में 6133 तक महुचा राजे में 8 मौते भिदर माराश्ट में कोरोना के 11,887 नई मामलो ने बढ़ाई टेंचेन मुबई में रविवार को 683 नई कोविड मामले आई सामने ओमिक्रोन संक्रमन के 50 मरीज भी मिले राज्जे में 24 घंटे के भीतर 9 मौते भी रिपोर्ट अमेरिका में विकाबू कोरोना वाइरस का कहर अमेर की रक्षमंत्री लॉयट जेम्स ऑस्टिन भी पाए गए कोविड-19 पॉस्टी लॉयट ऑस्टिन ने ट्वीट कर जानका ले दी कहा डॉक्टर के सभी निरदेश्णों का पालम करना ननिताल में बच्चों में वैक्सीन लगाने को लेकर दिखा जोश जिले के 63,000 बच्चों के वैक्सिनीशन के लिए 357 सेंटर बनाए गए बॉली-विड बढ़ता जा रहा है कोरौना का कैर एक्टर जान अबराहन उनकी प्रिया हुए कोरोना पॉस्टिव जान अबराहन ने बताया कि उन्हों नों वैक्सीन की लगवाई है दोनों रोज और उनने कोरौना के हलके लगचे डारेक्टिव रिडियूसर एक्ता कपूर कोरोना पॉसिटिव रिपोर्ट आने के बाद वो क्वारिंटीन एक्ता ने अपने संपर्क में आये इस तभी लोगों से अपना कोरोना टेस्ट करवाने की अपील की आगरा में क्रिकेट मैच को लेकर दो पक्षों में फिड़नत एकी समुदाय के दो पक्षों में जमकर पत्राओ और बवाल हुआ फाइरिंग हो गई सिटी बस का तोफा सीम योगी कल साड़े पांच बिल लखनाउस से चरेंगे वर्च और लोकारपन मेरट मुरादाबाद बरेली शापूर अलीगड आगरा और मतुरा को सिटी बसेज मिले बल्या सिफात प्राविधायक सुरेंदर सिंग ने जोयन परिवार पर आईटी के चापे को लेकर सपा पर साथा निशाना का हिंकम टेक्स के चापे से सपा को क्यों हो रहा है कर दो एटा में कारुबारी संदीग गुपता की अत्या अगेबाद के अबनेट मंत्री नंद गौपाल नंदीम के परिजनों से मिलने पहुचे संदीग गुपता के परिजनों से मुलाकात की वहीं मुलाकात की बाद हुने ने कहा कि किसी वी हाल में अपराधी बख्ष नहीं जाए दिली में भाजपा की चक्का जाम की चलते अक्षरधाम, बदरपुर बॉडर, लोनी बॉडर, लक्ष्मी नगर, आजादपुर, पंजाबी बाग समेत का इलाकों में लगा फीशन जाम, सड़कों पर निकले लोग जाम में फसकर हुए परिशा सुपर मॉम का वीडियो सोचल मेडिया पर खूब बाइरल हो रहा है, इस वीडियो में एक बच्चा रेलिंग से घरने लगता है, लेकिन मा जैसी तेजी से चलांग लगा कर उस बच्चे को पकाड़ लेते हैं सबता के पहले कारोबारी दिन सोंबार को शेर बाजार हरे निशान पर खुला, 469 अंकों के उचाल के साथ, 58,253 के स्तर पर बन हुआ सा इंसेक्स, 271 पॉइंट्स की बढ़त के साथ, 17,625 के लेवल पर हुए रिफ्टे की क्लोज़ भारती सराफा बाजार में तीन जनवरी सोंबार को सोने चांदी के ताम में आया उचाल, 496 रुपए के बढ़त के साथ और 40,289 रुपए पर 10 ग्राम पर पहुँचा 24 करेट सोने का भाव अब नित्री सारा अलिखान सुपरेट अब नित्री सारा अलिखान सुपरेट फिल्म कुछ कुछ होता है कि रिमेक में काम करना चाहती है सारा अलिखान का कहना है कि वो अलग अलग तरह के किरदार निवाना चाहती है मध्य प्रदेश के एक शक्स वारा वाहंती नंबर प्लेट के इस्तमाल के लिए विकी कौशल के खिलाफ दर्ज शिकायत के मामले में पुलिस ने कहाए कि फिल्म में इस्तमाल बाइक का नंबर शिकायत करता के नंबर से अलग है पोलिस ने बताये कि सारी गलत पहमी नंबर प्लेट पर लगे बोल्ट के कारण हो